जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारी वैसे बहुत सारी मांगे हैं गवर्नमेंट से कि हमें ये चाहिए वो चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट दो मांगे हैं हमारी वो है OROP 2 implementation की और 18 महीने का जो DA का Arrear है उसकी। और दोस्तों ये दोनों मांगे जो काम करेंगी ये करेंगी Cabinet Approval पर। कब मिनिस्ट्री हमें Cabinet Approval देगी फाइनली इन दो चीज़ों के लिए। दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ समझाना चाहूंगा, जो हमारा OROP 2 implementation है ये 100% कंफर्म है कि सरकार इसे देगी, लेकिन ये कब देगी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। दूसरा है 18 महीने का जो DA का Arrear है, दोस्तों ये पूरी तरीके से डिनाई नहीं हुआ है, पूरी तरह से इसे मना नहीं करा गया है कि हम 18 महीने का जो DA का Arrear है वो नहीं देंगे, ऐसा सरकार ने कहीं लिख के नहीं दिया है। लेकिन दोस्तों ये फ्रीज इसलिए हुआ था क्योंकि उस टाइम जो सिचुएशन थी कोविड की, उस कारण से ये फ्रीज हुआ था। तो आगे आने वाले टाइम में ये भी कहीं हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों 18 महीने का जो DA का Arrear है ये मिलने का सबसे बड़ा जो कारण है वो रहेगा Cabinet Approval. दोस्तों अब आपने ये दो चीजें समझ ली, OROP 2 implement और 18 महीने का जो DA का Arrear है ये डिपेंड रहेगा Cabinet Approval पर। अब दोस्तों OROP 2 implement के लिए जो बजट एस्टिमेट है वो है 22 से 24 हजार करोड़ या इससे ज्यादा भी जा सकता है। वहीं 18 महीने का जो DA का Arrear है उसका जो बजट था वो था 34,400 करोड़ रुपए। अब दोस्तों जो OROP 2 implement करी जाएगी वो किसके बेस पे करी जाएगी? जो 2018 का जो बेस ईयर है उसमें मिनिमम और मैक्सिमम के आधार पे पेंशनर्स की pension में से एवरेज निकाला जाएगा, उसके आधार पे आपकी pension सेट होगी। वहीं जो 18 महीने का जो DA का Arrear है वो किस DA के आधार पे तय होगा? वो होगा 21% के हिसाब से, 24% के हिसाब से और 28% के हिसाब से। दोस्तों 21, 24 और 28% के अनुसार सरकार ने ग्रेजुएटी और लीव इनकैशमेंट का पैसा तो दे दिया, लेकिन pension का डिफरेंस अभी तक नहीं दिया है। तो दोस्तों यही है हमारा 18 महीने का DA का Arrear. अब दोस्तों ये मिलेगा किसे, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि दोस्तों ये कोई छोटा मोटा पैसा नहीं है, एक मोटा पैसा है। OROP 2 तो दोस्तों यहां पे मिलेगी पेंशनर्स को जो एलिजिबल है, और वहीं 18 महीने का जो DA का Arrear है वो मिलेगा सर्विंग एम्प्लॉयज को और पेंशनर्स को। तो दोस्तों इस वजह से यहां पे ज्यादा खर्चा बढ़ गया, क्योंकि 18 महीने का जो DA का Arrear है उसमें सर्विंग एम्प्लॉय भी शामिल हैं। और दोस्तों इसमें 3 DA काम करेंगे, 21, 24 और 28। अब दोस्तों आगे समझते हैं अब ये मिलेगा कब, कब हमें OROP 2 मिलेगी और कब हमें 18 महीने का D.A का Arrear मिलेगा। दोस्तों OROP 2 के लिए तो यहाँ पे अभी वेट करना है हमें 15 या 14 दिसंबर तक, जो सरकार को टाइम दे रखा है। तो अगर नहीं देती तो दोस्तों ये चला जाएगा 2023 या फिर 24 तक, आप मान के चलिए। और वहीं 18 महीने का जो D.A का Arrear है वो यहाँ पे मिल सकता है, मैं अप्रॉक्स बता रहा हूँ दोस्तों, कंफर्म नहीं बता रहा हूँ, अप्रॉक्स बता रहा हूँ, 2023 या 24। और दोस्तों ये भी डिपेंड रहेगा Cabinet Approval पर। इस पे भी दोस्तों फाइनल डिसीजन होगा Cabinet Approval का कि किस तरीके से कितना एक्सपेंडिचर निकाला जाता है, कि किस तरीके से हम D.A का जो पेमेंट है वो पे करें जो बचा हुआ है। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ एल्गोरिथम समझाया कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ पे होनी है और कौन-कौन सी डिमांड अभी सबसे इंपॉर्टेंट है Cabinet Approval के लिए। तो दोस्तों I hope मेरे द्वारा इस जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। Video आपको अच्छा लगता है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.